सफर में मुश्किले आएं तो जुर्रत और बढ़ती है कोई जब रास्ता रोके तो हिम्मत और बढ़ती है हमेशा चुनोतियों से लड़ना मुश्किलों का सामना करना जनता के दुख दर्ध में खुद को शामिल करना और जनता के हितों के लिगे बड़ी से बड़ी लड़ाई लड़ना यही है पहचान कॉंग्रिस के जाबास सिपाही और बादली के पूर्व विधायक देवेंद्र यादाव की निगम पार्षत से अपनी राजनीतिक पारी शुरू करने वाले देवेंद्र यादाव आज अपनी स्वच्छ चवी और करतव्य निष्ठा से दिल्ली में कॉंग्रिस पार्टी की रूड़ बन चुके हैं देवेंद्र यादाव ने अपने शासनकाल में जिस तरह से एक के बाद एक बड़े बड़े कारियों को अन्जाम तक पहुंचाया वो किसी कल्पना से कम नहीं था उत्तरी दिल्ली के इस पिछुड़े इलाके को फ्री देवेंद्र यादाव ने अपनी बहतर कारे कुशलता और सूजबूज से विक्सित कर दिया गलियों की मरमत से लेकर दिल्ली मेट्रो के रूट को बादली से निकलवाने तक में उनका विशिष्ट योगदान रहा बादली विधान सभा में देवेंद्र यादाव द्वारा हर कारे अपनी सफलता की कहानी खुद बया कर रहा है लोगों की बिदबा पैंसलें बड़ापे की पैंसलें और विकलांगों की पैंसल बगारा का जो भी कारे होता था वो सिर्फ IML लेके ओपिस से ही होता था लेकिन अब क्या हो रहा है कि अगर कोई विदबा और तभी भार मरने के लिए जाएगी तो उसको कैंप बेजा जा रहा है चाहे उसके पास कराया है चाहे उसके पास नहीं है और बड़ापे बाड़ों की बहुत से लोगों की डेड़ डेड़ साल ते पैंसले बंद पड़िया उनकी कोई भी सर्वाई नहीं है अमेले के राज में राशनकाट बने राशनकाटों के पर नाम भी चड़े लेके नाव राशनकाट बने ना तो दूर की बात नाम तक भी चड़नी पारे बच्चों के अडिमिशन के लिए भी जब हम दुविंदर वाई साम से कहते थे कि वाई साम उसकूल में हमारे बच्चे का नाम नहीं लिखा जा रहा कोई भी लेडी जाती थी तो उसका नाम करूल पर जाके वो लोग खुद करवा के आती थी और फिर अगर किसी बे सहरा और तो कोई किसी के पती बेगारा की डेथ हो जाती है किसी के घर पे कोई ऐसी कटना हो जाती है उसके लिए स्वैब सारी पार्टी बड़े आके उनकी मदद करते थे और उनकी सनवाई भी होती थी और हमें ऐसे ही विदायक दूइंदर जादो जैसे विदायक की बहुत सफ जरूरत है इसलिए हम सबसे कह रहे हैं कि अगर लेता हो तो दूइंदर जादो जैसा लेता है झाल झाल जबकि यही काम देवेंद्र यादों के शासनकाल में बड़ी आसानी से हो रहा था आज क्षेतर की जनता अपने लोग प्रियनेता को याद कर रही है करा था उसका भी टेंडर का पैसा पता नहीं कहा गया कहा नहीं हमें तो ऐसा है मेले चाहिए जो सब का सम्मान कर सके और सबको साथ रख सकता है ऐसा है मेले हमारा देविंदर यादों भी था जो सबको सम्मान देता है को अलाए हमारा चाहिं कोो सबको सम्मान कर बार है जनता के स्वास्त में जहर खुलने वाले इस खत्ते की लड़ाई को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा नारी बिल्कुल साफ नहीं हो रही है कोई भी जमादाल नहीं आ रहा है वीजे पिंदर बट्टाई गोल कर दिया इस कालो निगा और शुरूप नगर के अंदर जितने रोड़ भी पक्ते बनाये हैं स्टेडियम बनाया है और आपका जो है यह पानी का प्लांट बना रहे हैं और आपका कहना स्कूल में 119 कमरे बनाये हैं और बच्चों के जाने के लिए जाने के लिए सब देविंदर याजोला काम किया उसके बाद किसी ने भी काम ने किया आज तक जब से भी धायक बनाया है यह पर आमाजनी का आज तक पुब्लिक में बिल्कुल कभी भी ने आया लोग जो है इन लोगों से तंग होगे पहले राजेश था इनके परिवार का फिर जो है और अंगोरी देवी आगी उसके बाद अजेश हागया अजेश के बाद पारस आगया यह तैंडीर अपना इन नमबर लगा गा दे करना करना किसी कुछ हेरी ना पब्लिक से मिलना पब्लिक यहां की सुरूप नगर की बहुत ही ज़्यादा प्रेशान है इन लोगों से प्रेशान होकर के जो है अब जो है इनको कोई भी रोट नी देगा और जितने भी भुज़रोग आदमी हैं धुगी जोपरी वाले हैं कि 70-80 साल के ओरते हैं जिनकी जो नघरणिगम के चुनाओ चल रही है और एक बार प्रेश पार्टी ने बादली विधान सभा में सभी वार्डों से ऐसे उमीदवारों को मैदान में उतारा है जो देवेंद्र यादा और क्षेत्र के विकास के सपने को आगे ले जा सके अब जनता को कोई भूल नहीं करनी है दो साल पहले जनता जूटे वाइदों और फ्री के लालच में आकर अपना नुकसान कर चुकी है पंद्रह साल से निगम की सप्ता में बैठी बीजेपी हर मोर्चे पर विफल रही है करमचारियों को सैलरी के लिए पैसे नहीं दिये गए लेकिन बीजेपी के नेताओं ने अपनी जेबें भरने का काम किया दो साल पहले दिल्ली में आप की सरकार आने से सिर्फ वाद विवाद को जन में मिला जिसका खामियाजा दिल्ली की जनता को भगतना पड़ रहा है इस बार जो चुनाओं में चल रहा है हमारी जो बीजेपी की कैंडिडेटेट हैं कुस्पा चोजरी उनका कोई वजूद नहीं है आम आदमी पार्टी की जो केंडिडेट है अनिल कुमारी क्योंकि आम आदमी से तो लोग वैसे ही तरस हो गए है क्योंकि पिछले बार बड़े भावमत से लोगों ने दिल्ली सरकार में उनको बठाया था पहले भी जो जीते थे सिर्फ केजरीवाल के दम पे जीते थे कोई अपने दम पे नहीं जीता था लेकिन आज पूरी तरह इंग उन से मह बंग हो चुका है और जंता त्रही तरहीं बानकर रही है और हमारे पहले जो यहां विदायक होते थे स्री देवंदर यादव जी वो उनका सोबाग्या नहीं स्वरूपनगर की जनता का सोबाग्या था हम तो आज सारी जनता उस भूल को मान रही है देवंदर जी ने स्टेडियम बनवाया पार्क बनवाया जल बोड के लिए टीटमे देवंदर जी से पहले इतने इतने गड्ड़ों में जाते थे आज आप देखरें बुराडी रोड पर आप जाहिए वहां से अगर दो बार गाड़ी निकल जाता तो गाड़ी का एक्सल टूट जाता था यह सब जो हैं देवंदर यादव जी की देने और वो सबसे बड़ी अब देवंदर यादव जी के यह लिए नहीं था जनता के लिए ऐसा नेता सायद पूरी दिल्ली विजान सवा में कोई होगा जो देवंदर यादव जैसा होगा आज जनता जो है पूरी तरह पस्ता रही है और आज चुनाओ करा लिजिए परचेंड बोहमत से देवंदर अब इस भूल को सुधारना है कॉंग्रिस के उमीदवारों को निगम में भेज कर फिर से विकास की राह को पकड़ना है और देवंदर यादव के हाथ मजबूत करने है आज जनता अपने छोटे-छोटे कारियों के लिए सरकारी दफ्तरों के चक्कर लगा रही है उनकी अंग्रिस राज में जनता के हितों की कभी अंदेखी नहीं की गई और पंदर साल के शासनकाल में दिल्ली की तस्वीर बदल दी